अजमेर की बकरा मंटी में 15,000 से ज़्यादा बकरे मुंबई और बाहर विदेश से जाते थे लेकिन कोरोना महामारी के कारण इस साल नहीं जा सके जिसके कारण बकरा मंटी के व्यापारियों में काफी निराशा है बकरा व्यापारी राजुकुरेशी ने बताया कि कोरोना की वज़ा से इस बार कीमतों में 30 से 40 फीसदी की गिरावट आई है बकरे की कीमत इस बार 8 से 15,000 रुपए के पीछ है बकरे के साइज पर भी उसका भाव निर्भर करता है इद उल अज़हा पर इस साल कोरोना महामारी की मार पड़ी है बकरा मंडी में गत वर्ष के मुकाबले इस साल बकरों की कीमत काफी कम रही कोरोना महामारी के कारण पुर्ष दुनिया में काफी लोग मर रहे हैं और कई लोग बिमारी की चपेट में हैं यही कारण बकरा मंडी में भी देखने को मिला सोशल डिस्टेंस की पालना तो दूर ये तो बिना मास्क के आपस में जुंट बना कर खड़े रहते हैं जबकि अजमेर में इस महामारी के आंकडे लगातार बढ़ रहे हैं क्या खिलाने के लिए बग़रे कुछ हैं नहीं क्योंकि व्यापरीबाद खुट के लिए खाने के लिए नहीं चार महीन होगा घर बेटा वह वैपरी तो जानवरों कहां तक हिलाएं गई अजमेर के अंदर यूपी से माल आता है नागोर जिले से आता है अजमेर जिले का भी काप्य स्वयोग रहता है अजमेर जिले का जो माल आता है ला वस वही आ रहा है आज फास का माल मंडी में देखने को नहीं मिलेगा आपको यहां से एक्स्पर्ट मताब मजब नहीं हुरही है इस वार जो आई सप्श्पर्ट मेशोर करोंगरे के ऊपागाई वहए पर एक्सपर्ट की परिमीशन नहीं है करोणा के चलते हुए यहां फें माल खरोप की ठाइद बन पड़ा है बंड़ क्योंते पाद में उससे बहुत पड़ता मंडी के अंदर और कुर्वाणी का बग्रा भी दो चार मंडी बाद आएगा वो भी व्यापारियों के पाद इतना हमार है नहीं है भी क्योंकि चारा मेंगा है ना सब्सक्राइब चारा नहीं है